हाई फ्रेंज मम्मी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज अब बनाने जा रहा है आलू टिक की बर्गर चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आलू टिक की बर्गर बनाना तो मैंने एक पेल चड़ाया है इसमें हम डालेंगी बटर बटर जैसे ही मेल्ट होगा अब इसमें में डालेंगे मटर कर दो है प्रीज बहाई है कि खम मूदा उड़ Rain काली मिज़ पाउडर, लाल मिज़ पाउडर, रनिय पाउडर, हल्दी, अमचुर पाउडर, अमचुर पाउडर, सभी मसालो के अच्छी तरश में फुल लेंगे, यह माराची तरबुनिया यह मसाला यह मारे मटर पक जाएंगे इसमें बॉइल आलो मिक्स करेंगे यह मारे मटर हो गए अब इसमें मारे बॉइल आलो को मिक्स करेंगे मारे मटर पक जाएंगे इसमें अब इसमें अब इसमें अब इसमें ठंडा करने के लिए रख देंगे रख दो मिक्सी सब्सकेशक रिख करेंगे तक्की के तयारी करेंगे क्यात tema करेंगे, इसमें बॉइल ऑफिख गव मिक्स का लिए हैं इसमीते खाद, इसमें मंसान सब्सकोई आप चाहें अगर ब्रेव नहीं डालना चाहें तो आप वह भीगो के डाल सकते हैं इसमें या उबले होग चामल भी डाल सकते हैं अब अदुन आपे हैं मिक्षर लेंगे इस तरह से कोasking साईज के ही अब तकी बनानेंगे लेंगे। अब इसे तरह हम सभी बनों की टिक्की बनाकर रेडी कर लेंगे फ्रेंसे मैंने चावल काटा लिया है इसमें हमाई टिक्की को इस तरह से कोट कर लेंगे अच्छी तरह इसको प्रेस कर लेंगे बन की साइस के कर लेंगे हमारे बर्गर के चांगल के अठी की कोटिंग कर लेंगे ओल हमारा गरम उचुका है अब हम इने रिफ्राइ कर लाए अब आगो ओल में कर वक्राइब का इस दि cent स्थे कोट है अबड़ो फबड़ोगे decisions कि अब डो पान का झाल GR управ भाए और देवा ओब हमागे हPhर-ञ़ माट नहीं चाल झाल जाख झाल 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 यह हमारी बर्गर टिककी अच्छी तरह क्रिस्पी हो चुकी है अब इनको हम निकाल लेंगे प्रेंशी मैंने बन को हलका सा बटर लगा के सेक लिया है अगर आपकी इच्छा ना हो तो आप बिना सेके भी यूज़ कर सकते हैं बागी इससे हमारे बन का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा अगर एक साइड लगाएंगे मारा टमेटो केच्छा अच्छी तरह से अच्छी तरह से अच्छी तरह से मियोनी से जवेज़ मेंड़ी तरह से अच्छी तरह से लगाई अब हमने टिक्की से किती है हमारी उसको रखेंगे अब हमने टिक्की रख दिये लाएंगे एक चीज स्लाइस अब हम इसको बला नहीं हमरी अब हमारी प्याच अब हम इसको बन के रेडी हो गई है अब हमें इसमें हमारी रखाएंगे इस तरह से तक हमारा बन इदे के फ्रेंट्स हमारा आलू टिक्की बर्गर बनके बिलकुर रेडी हो गया है अब इसमें प्लेट में सॉफ करेंगे अब हमारा आलू टिक्की बर्गर बनके बिलकुर रेडी हो गया है अगर आपको मेरी रेचिपी पसंद आई हो दोस्तों तो प्लीज इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद झाल करेंगे